हेलो गाइस गुड मारिंग तो कैसे हैं आप सब लोग उमीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे तो स्वागत है आपका हमारे एक और नए बिलॉग में अभी अभी सुबा का समय है और हम है अपने छट पर तो आज चल रहे हैं खेट की तरफ खेट को देखने तो चलिए देखते हैं तो अभी हम खेट पहुंच चुके हैं आप देख सकते हैं हमारे पीछे यह साइड देख सकते हैं मेरा बेरन के खेट है जो की अभी 10-15 जिन पहले पड़ी सी बेरन तो इसी को देखने आये हैं तो चलिए आपको भी दिखाते हैं और अभी हम खड़े हैं यह देख सकते हैं आम का पेठ है इसी के च्छाओं के नीचे खड़े हैं यह देख सकते हैं आप यहाँ से वहाँ तक बेरन पड़ी हुई है और ठीक इसी के बगल में ये टेबुल है इसी से सीचाई होती है हमारे खेत की ये देखिए और ये सीचने लायक हो गई है तो थोड़ा सा इसमें हमारे पीछे जैसा की देख सकते हैं ये इस साइड और उस साइड वाली में परसों सीचाई हुई थी तो इसमें थोड़ा सा है केवल छाँ हो जाए बस इतने पानी की जरूरत होती है बस और वह वाली सीचना है तो अभी साम को लगाएंगे पानी उसमें आप हमारे पीछे देख सकते हैं खेतों चारो तरफ तार लगवाया है लोहे का जो की आपको यहां से दिखाई दे रहा होगा यह जो खंबे लगे हैं और इस साइड भी दे को इतनी बड़ी होने में 10-15 दिन का वक्त लग गया है और अब इसमें दवाई पड़ेगी तो उसके बाद 15-20 दिन और लगेंगे तो यह पूरी तयार हो जाएगी फिर इसकी कटाई होगी तो फिर खेतों में इसे लगाया जाता है तो लगवाग एक से डेड़ महीने में तयार होती है पेरन को तयार होने में इतना वक्त लगता है और जैसा कि यह इतनी बड़ी हो गई है तो इसमें दवा डाली जाती है तो इससे लंबाई बढ़ती है तो चलिए अब घर चलते हैं फिलार वीडियो को यही पर रेंट करते हैं वीडियो पसंद रहा हो तो वीडियो को लाइग और चैनल को सब्सक्राइब करने ना जल्दी मिलेंगे एक और नहीं विलाग में तक पर फिजिए गाइस भाइब हो